एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारे दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्त, अगर आप M.A.1st year में हैं और आपने समाजशास्त्र ले ले रखा है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि वीडियो में जो है काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है और वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इंपॉर्टेंट इसलिए होने वाला है क्योंकि हम बात करने वाले हैं समाजशास्त्र के पेपर नंबर एक के बारे में, जिसका नाम है सामाजिक विचारों का इतिहास। उसमें हम अतिलघु उत्तरीय वाले प्रश्न पोर्शन को देख रहे थे। अगर आपने इसके पहले के वीडियोज़ को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई, पहले जाके उसको देख कर आइए, फिर इसको देखिए, तो आप अच्छे से कनेक्ट कर पाएंगे, समझ पाएंगे। ठीक है, तो ये सीरीज जो है हम अतिलघु उत्तरीय वालों के लिए लेकर के चल रहे हैं, क्योंकि अक्सर करके आपसे कमेंट, आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछते हैं कि सर बताइए अतिलघु उत्तरीय प्रश्न हम कहाँ से तैयार करें, कौन-कौन से प्रश्न पूछे जाने वाले हैं, किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाने वाले हैं, उनकी तैयारी हम कैसे करें। ये सारे प्रश्न आपके आ, कमेंट सेक्शन में आते रहते हैं। तो इसका हमने एक उपचार ढूंढा है। करीब करीब इसमें से 50 से 60 क्वेश्चन ऐसे तैयार किए हैं जो आपके पेपर नंबर एक में आने तय हैं। उसमें से आपके 10 प्रश्न पूछे जाते हैं, 10 के दसों आपको करने रहते हैं, तो वो 10 के दसों प्रश्न यहीं से पूछे जाएंगे, यहाँ से अलग नहीं होने वाले हैं। और ये वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होता है, छोटा-छोटा बनाया जा रहा है, 6 से 7 प्रश्न कवर किए जा रहे हैं, क्योंकि अगर ज़्यादा वीडियो लंबा कर दिया जाएगा तो शायद आप उन चीज़ों को कनेक्ट नहीं कर पाएँ। हम अगर चाहें तो 2 से 3 घंटे की मैराथन क्लास चला भी दें, तो आप उसमें से अगर 1-2 भी प्रश्न नहीं याद कर पा रहे हैं तो हमारे चलाने का फ़ायदा ही क्या हुआ। ठीक है, तो इसीलिए हम 6 प्रश्न अगले आने, मतलब इस वाले वीडियो में 6 से 7 प्रश्न कवर करने का प्रयास करेंगे और ये कोशिश करेंगे कि ये प्रश्न आपको अच्छे से याद भी हो जाएं। अगर नहीं याद हो रहे हैं तो आपको टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई उस ग्रुप की, वहाँ से जाके ज्वाइन कीजिए और उससे में जाके जा करके ये पीडीएफ आप बिल्कुल मुफ्त में प्राप्त कीजिए और वहाँ से आप इन चीज़ों को अच्छे से पढ़िए। ठीक है, तो चलिए देखते हैं सातवां नंबर प्रश्न आपसे क्या पूछ रहा है। सातवां नंबर प्रश्न पूछ रहा है कार्ल मार्क्स क्या ऐतिहासिक भौतिकवाद क्या है, यहाँ पे आपको बताना है। तो ऐतिहासिक भौतिकवाद का अर्थ है इतिहास की भौत इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या, इतिहास की आर्थिक व्याख्या। मतलब आप समझ पा रहे हैं ऐतिहासिक भौतिकवाद का अर्थ हमें क्या देखने को मिल रहा है, इतिहास की जो भौतिकवादी व्याख्या है, अर्थात हम कह सकते हैं इतिहास की आर्थिक व्याख्या ही क्या कहलाती है, ऐतिहासिक भौतिकवाद कहलाती है। कार्ल मार्क्स ने इतिहास को एक प्रक्रिया माना है जो अन्य प्राकृतिक प्रक्रियाओं से इस अर्थ में भिन्न है कि वह मनुष्य के लक्षणों को लक्षणों की प्राप्ति के लिए की जाने वाली प्रक्रिया है। मतलब कह रहे हैं कि जो कार्ल मार्क्स जी हैं उन्होंने इतिहास को क्या माना है, एक प्रक्रिया माना है जो क्या है, प्राकृतिक प्रक्रियाओं से इस अर्थ में भिन्न है। जो प्राकृतिक प्रक्रियाएं हैं उनसे थोड़ा बहुत भिन्न है। वो किस प्रकार से भिन्न है, वह मनुष्य को लक्षणों की लक्षणों की प्राप्ति के लिए की जाने वाली प्रक्रिया है। मतलब जो मनुष्य के लक्षण होते हैं उनको प्राप्त करने के लिए की जाने वाली प्रक्रिया है। कार्ल मार्क्स इतिहास को मात्र साहसी योद्धाओं, राष्ट्र राष्ट्रों या समाज राष्ट्रों या सम्राटों के क्रियाकल्प क्रियाकलापों का लेखा नहीं मानते हैं, बल्कि कार्ल मार्क्स का ऐतिहासिक भौतिकवाद इस प्रश्न का उत्तर देता है कि वह कौन सा भौतिक प्रभाव है जो इतिहास की घटनाओं का संचालन व नियमन करता है। ठीक है, आगे देखते हैं। उन्होंने लिखा है कि मार्क्स ने इतिहास का इतिहास की व्याख्या एक तर्क तर्कपूर्ण तथा क्रमबद्ध ज्ञान के रूप में की है। मार्क्स का विचार है कि इतिहास की प्रत्येक घटना आर्थिक शक्तियों द्वारा निर्धारित होती हैं। मतलब उनके कहने का ये है कि जो इतिहास में प्रत्येक घटनाएं होती हैं वो आर्थिक, आर्थिक का मतलब आप समझ पा रहे होंगे इकोनॉमिकल जो पावर्स होती हैं उसके कारण ही क्या होती हैं, ये दो चीज़ें निर्धारित होती हैं। और जब आर्थिक शक्तियां बदलती हैं तो इतिहास में भी परिवर्तन शुरू हो जाता है। मार्क्स के समाज के विषय, समाज के विकास तथा इतिहास के व्याख्या संबंधित सिद्धांत द्वंद्वात्मक एवं भौतिकवाद पर आधारित हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपने देख लिया होगा कार्ल मार्क्स ने जो है किसके बारे में, कार्ल मार्क्स ने जो है ऐतिहासिक भौतिकवाद के बारे में क्या कहा है, यहाँ पे इन चीज़ों की जानकारी आपको प्राप्त हो गई होगी। ठीक है, आठवां नंबर प्रश्न देखते हैं, वर्ग संघर्ष का सिद्धांत क्या है, यहाँ पे आपको बताना है। तो पूंजीपति और श्रमिक वर्गों तथा शोषक और शोषितों अथवा मालिकों और मजदूरों में होने वाला संघर्ष वर्ग संघर्ष कहलाता है। मतलब जो पूंजीपति लोग होते हैं जिनके पास पैसे ज़्यादा होते हैं वो श्रमिक वर्गों का क्या करते हैं, शोषण करते हैं। जैसे मान लीजिए कहीं पे आप देख पा रहे होंगे कि आदमी हद से ज़्यादा वर्क करता है और उसको जो है पैसे बहुत कम दिए जाते हैं, उसके काम की अपेक्षा बहुत कम पैसे दिए जाते हैं, वही क्या कहलाता है, वर्ग संघर्ष कहलाता है। ठीक है, मार्क्स के अनुसार देखें, मार्क्स महोदय के अनुसार देखें तो वर्ग संघर्ष का चरमोत्कर्ष आवश्यकता रूप में सर्वाहार अधिनायक ही होता है और अधिनायक ही यह अवस्था अपने आप से सभी वर्गों की संपत्ति का वर्गहीन समाज की ओर संक्रमण करने की अवस्था होती है। मतलब इनके कहने का ये रहा कि जो वर्ग संघर्ष के चरमोत्कर्ष आवश्यकता है, चरमोत्कर्ष मतलब जो एकदम मेन आवश्यकता है, आप समझ सकते हैं मेन आवश्यकता जो मेन वो उसकी नीड्स हैं रूप में सर्वाहार अधिनायक, सर्वाहार अधिनायक मतलब जो सर्वहार सभी का खा लेने वाला होता है वही होता है। और अधिनायक की यह अवस्था अपने आप सभी वर्गों की संपत्ति समाप्ति, मतलब कह रहे हैं कि जो अधिनायक की यह अवस्था होती है आ, अपने आप सभी वर्ग की समाप्ति का वर्गहीन समाज की ओर संक्रमण करने की अवस्था होती है। इसका कहना है कि वर्ग संघर्ष समाज के विभिन्न वर्गों में विभाजित होने का परिणाम है। जब वर्गों के हित परस्पर टकराते हैं तो वर्ग संघर्ष की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, होती है। मतलब इनके कहने का ये रहा कि जब संग, जो ये जब वर्ग के हित परस्पर टकराते हैं, मतलब जो एक वर्ग होता है जो अमीरों का वर्ग होता है, एक गरीबों का वर्ग होता है, तो जब ये वर्ग हित की बात आती है, आपस में टकराते हैं, तो वहीं पे क्या होता है, वर्ग संघर्ष की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। मानव इतिहास के प्रत्येक युग में विभिन्न वर्गों में संघर्ष की स्थिति उत्पन्न हुई है। जैसे दासत्व युग, दासत्व युग का मतलब हुआ जब लोगों को दास बना लिया जाता था, में मालिकों और दासों के मध्य वर्ग संघर्ष। उसके बाद लिखा है सामंतवादी युग, इसमें क्या होता था, सामंत वर्ग और किसान वर्ग में संघर्ष। पूंजीवादी युग, इसमें पूंजीवादी युग का मतलब क्या हुआ, पूंजीवादी युग पूंजीपति और श्रमिकों में संघर्ष होता रहा। मार्क्स ने क्या कहा है, मार्क्स ने यह भी बताया है कि आज विभिन्न वर्गों के मध्य होने वाला संघर्ष अपनी चरम सीमा पर पहुंचने की ओर अग्रसर हो गया है, जिससे शोषित वर्गों की संख्या में वृद्धि होती जा रही है। इस वर्ग के असंतोष, इस वर्ग का असंतोष इतना अधिक बढ़ गया है कि पूंजीपतियों में से इनका संघर्ष क्रांति के का रूप ले लेगा। इसका समस्त पूंजीपति वर्ग की सम, समाप्ति हो जाएगी और तभी समस्त संसार शोषण से मुक्त हो पाएगा। मतलब कह रहे हैं ये कि जो आज के समय में अगर आप देखें तो जो शोषण होने वाले लोग हैं उनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है, उनके समय में ज़्यादा बढ़ गई थी, बढ़ी थी और अभी भी बढ़ी है। तो जब इनकी संख्या ज़्यादा बढ़ जाएगी तो ये क्रांतिकारी बन जाएंगे और जब क्रांतिकारी बन जाएंगे तो हो सकता है जो पूंजीपति लोग हैं उनको अपनी संपत्ति से हाथ धोना पड़े, उनकी समाप्ति वहीं पे हो जाएगी। और वहीं पे जब इन लोगों की समाप्ति हो जाएगी तो सारे संसार से शोषण मुक्त हो जाएगा। जो पूरा संसार है, जो पूरा विश्व है, वो शोषण युक्त मुक्त हो जाएगा। कब? जब सारे संपत्तिवादियों की, पूंजीपतियों की क्या हो जाएंगे, समाप्ति हो जाएगी। ठीक है, नौवां नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि सामाजिक उद्विकास से क्या तात्पर्य है। जो सामाजिक उद्विकास है उससे आपका क्या तात्पर्य है? तो डार्विन ने उद्विकास सिद्धांत को स्पेंसर ने समाज पर लागू किया और सामाजिक उद्विकास का सिद्धांत क्या किया है, प्रस्तुत किया है। स्पेंसर के अनुसार समाज का उद्विकास भी सरल से जटिलता, अभिन्नता से भिन्नता और असंबद्धता से संबद्धता की ओर हुआ है। उनका कहना यह है कि जो समाज का उद्विकास, जो समाज बढ़ा है वो कहाँ से बढ़ा है, सरलता से जटिलता, सरलता से मतलब आसानी से कठिन की ओर बढ़ा है, आसान से कठिन की ओर। अभिन्नता मतलब पहले अभिन्नता पाई जाती थी, इसको धीरे धीरे अब यहाँ पे भिन्नताएं देखी जा रही हैं। असंबद्धता पहले पाई जाती थी और संबद्धता पाई जा रही है, संबद्धता पाई जा रही है। इस प्रकार से समाज का क्या हुआ है, विकास हुआ है। प्रारंभ में व्यक्ति अकेला था, धीरे धीरे परिवार अस्तित्व में आया और परिवारों के सम्मेलन में से समाज बना। मतलब कह रहे हैं कि पहले क्या हुआ, धीरे धीरे पहले व्यक्ति क्या रहता था, अकेला रहता था, धीरे धीरे उसके छोटे मोटे परिवार बनने लगे और जब सारे परिवार इकट्ठे हुए, सम्मिलित हुए तो क्या हुआ, समाज का निर्माण हुआ। समाज में धीरे धीरे सजातीयता संपन्न होने लगी, जैसे अपने साथ जाति के लोग वो इकट्ठा होने लगे, भिन्नता बढ़ी और जटिलता में वृद्धि हुई। स्पेंसर के मतानुसार सामाजिक उद्विकास के दौरान व्यक्तियों एवं समूहों में संघर्ष भी चलता रहा। ठीक है, यहाँ पे आप उद्विकास का समझ में आ गया होगा आपको सामाजिक उद्विकास के बारे में। आगे देखते हैं दसवां नंबर प्रश्न इसी प्रकार से आप सक, आपसे कह रहा है मेरे प्यारे दोस्त, क्या कह रहा है, कह रहा है कि समस्त ब्रह्मांड के बारे में स्पेंसर का क्या मत है। पूरे ब्रह्मांड के बारे में स्पेंसर ने अपना क्या मत दिया है इसके बारे में यहाँ पे पूछ ले रहा है। तो स्पेंसर का मत है कि समस्त ब्रह्मांड पदार्थ और शक्ति दो पदार्थों से मिलकर बना है। किससे किससे, पहला तो पदार्थ और दूसरा किससे, शक्ति से, दो पदार्थों से मिलकर बना है। ब्रह्मांड तीन सत्यों द्वारा संचालित होता है। पूरे ब्रह्मांड में तीन सत्य ही चलते हैं। पदार्थ कभी नष्ट नहीं होता। यहाँ पे इन्होंने कहा है जो पदार्थ होते हैं ये कभी नष्ट नहीं होते। गति की निरंतरता पाई जा रही है, मतलब लगातार मोशन देखने को हमें मिल रहा है। शक्ति शाश्वत है। शक्ति शाश्वत मतलब पूरे ब्रह्मांड में कोई ना कोई ऐसी शक्ति है जो रन भर रही है, रनिंग कर रही है। आगे कह रहे हैं पदार्थ और गति दोनों शक्ति के दो पहलू हैं। क्या, पहला तो आप जो ने पदार्थ देखा है और जो गति देखा है, ये दोनों क्या शक्ति के दो पहलू हैं। पदार्थ में गति तभी पाई जाएगी जब शक्ति होगी, और किसी गति जो गति है किसी पदार्थ में तभी पाई जाएगी जब क्या होगी, शक्ति होगी। संसार इन दोनों के समतुल्य, संसार इन दोनों के संतुलन से चलता है। किसके किसके, पदार्थ और गति दोनों के संतुलन से ही क्या होता है, पूरा संसार चल रहा है। गति पदार्थ को गतिशील बनाए रखती है। जो गति है वो क्या करती है, पदार्थ को गतिशील बनाए रखती है, उसमें मोशन पैदा करती है। पदार्थ को काटने, पीटने, जलाने आदि से वह कभी नष्ट नहीं होता है। कोई भी पदार्थ आप हो उसको काट दीजिए, पीटिए या जला दीजिए, वो नष्ट नहीं होगा। जैसे आपने देखा होगा कोई कागज़ आप जलाते हैं तो वो नष्ट नहीं होता है, वो राख में बदल जाता है, फिर वो राख कहीं ना कहीं पे पड़ी रहती है, मतलब आप उसको ख़त्म नहीं कर सकते हैं, परंतु रूपांतरित हो सकता है। हाँ, वो रूपांतरित मतलब उसके एक रूप से दूसरे रूप में बदला जा सकता है। जैसे प्लास्टिक को जला के आप उसको पिघला के दूसरे रूप में बदल सकते हैं। स्पेंसर ने डार्विन के दो नियमों, पहले कौन से, अस्तित्व के लिए संघर्ष और योग्यतम का जीवित रहना भी अपनाया है। जो स्पेंसर हैं वो उन्होंने क्या किया है, डार्विन के दो नियम हुए हैं, कौन-कौन से, अस्तित्व के लिए संघर्ष, आपका अस्तित्व है, पदार्थों का अस्तित्व है, इसके लिए आप संघर्ष कर रहे हैं ये वाला, और दूसरा कौन सा, योग्यतम का जीवित रहना, योग्यतम का जीवित रहना भी ये किसका है, डार्विन का नियम है। और इन दोनों को किसने अपनाया है, स्पेंसर महोदय ने अपनाया है। ठीक है, ग्यारहवां नंबर प्रश्न देखते हैं, तार्किक एवं अतार्किक क्रियाओं से क्या तात्पर्य है। जो तार्किक और अतार्किक क्रियाओं से आपका क्या तात्पर्य है, तो पहले देखते हैं तार्किक क्रियाएं। तार्किक क्रियाएं वो हैं जिसमें तार्किक के आधार पर साध्य और साधन के बीच सामंजस्य स्थापित किया होता है। मतलब कह रहे हैं तार्किक प्रक्रिया वो है जिसके कारण हम क्या कर पाते हैं, साध्य और साधन दोनों के बीच में क्या पर कर पाते हैं, <coughs> सामंजस्य स्थापित कर पाते हैं तथा इनका आधार अनुभव, तर्क तथा प्रयोग होता है। मतलब इसका आधार क्या है, हम पहले किसी चीज़ का अनुभव करते हैं, फिर उसके बारे में तर्क करते हैं, फिर उन चीज़ों का हम प्रयोग करते हैं। यही क्या है, इसका बेस है। ये क्रियाएं अनुभव सिद्ध, मतलब अनुभव सिद्ध मतलब अनुभव द्वारा सिद्ध होने के कारण वास्तविक और प्रमाणिक मानी जाती हैं। ये क्या रियल और क्या मानी जाती हैं, प्रमाणिक मानी जाती हैं। अतार्किक क्रियाएं पैरेटो के अनुसार वे क्रियाएं जिसमें साधन और साध्य के बीच सामंजस्य नहीं पाया जाता है अतार्किक कहलाती हैं। आपने जो कह लिया वो मान लिया बिना तर्क के, वही क्या कहलाती, अतार्किक कहलाती हैं। ये भावना और अनुमान पर आधारित होती हैं। आप किसी चीज़ की, आपकी कोई भावना है, इमोशंस है, उसको आप कह दीजिए मैं मान ले रहा हूँ, ये बिना तर्क की बात हुई। आप कोई कल्पना कर रहे हैं कि काश ऐसा होता, हम मान ले रहे हैं हाँ ऐसा होता, तो वो क्या हुई, अतार्किक बात हुई। लेकिन अगर हम इस पर तर्क करने लगे, आपसे पूछने लगे ऐसा क्यों होता, ऐसा होना ही नहीं चाहिए क्योंकि ऐसा लिखा ही नहीं, लिखा मतलब आपने कभी पढ़ा ही नहीं या कभी किसी ने जानकारी ही नहीं दी या ऐसा होना संभव ही नहीं है, तो जब आप किसी चीज़ पे तर्क करने लगेंगी तो वो आपकी क्या हो जाएंगी, तार्किक क्रियाएं हो जाएंगी। अतः उनका औचित्य अवलोकन, परीक्षण और प्रयोग द्वारा के द्वारा संभव नहीं है। मतलब आप उन चीज़ों को औचित्य, अवलोकन और परीक्षण, आप उनको देख, महसूस और उसका परीक्षण नहीं कर पाएंगे। अतः ये विज्ञान के क्षेत्र में नहीं आता है। ये क्या विज्ञान के क्षेत्र में नहीं आता है। ठीक है, बारहवां नंबर प्रश्न हम देखते हैं, अवशेषों विशिष्ट चालकों के प्रकार बताइए। ठीक है, अवशेषों जिसे हम विशिष्ट चालक कहते हैं उनके प्रकार बताना है। तो मानव की क्रियाएं चालकों पर निर्भर करती हैं। ठीक है, मानव की जो क्रियाएं उसके इस पर चालकों पर निर्भर करती हैं। इन चालकों में जो स्थिति चालक है उन्हीं उन्हें ही अवशेष या विशिष्ट चालक कहते हैं। वे अवशेष अस्थायी चालक होते हैं जो मानवीय क्रियाओं को निर्धारित, संचालित व नियंत्रित करते हैं। ये विशेष चालक मूल प्रवृत्ति एवं भावनाओं को अभिव्यक्ति है। ठीक है, आगे देखते हैं, पैरेटो ने अवशेषों के छह प्रमुख भागों में बांटा है। किसको? अवशेषों को कितने छह प्रमुख भागों में बांटा है। कौन कौन से भाग हैं वो देखते हैं।
एक मिनट, इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं। पहला आप यहाँ पे देख पा रहे हैं संयोजन या सम्मिलित सम्मेलन के अवशेष। दूसरा कौन सा है? समूहों में अस्तित्व अस्थायित्व के अवशेष, बाह्य ब्रह्म क्रियाओं द्वारा संवेगों की अभिव्यक्ति के अवशेष, सामाजिकता के अवशेष, व्यक्तित्व एकता के अवशेष, काम संबंधित अवशेष। ये छह भाग में बांटे गए हैं। तेरहवां नंबर प्रश्न कह रहा है अभिजात वर्ग की विशेषता बताइए। अभिजात वर्ग की विशेषता आपसे पूछ लेगा, आपको बताना रहेगा। तो आप यहाँ पे बता सकते हैं समाज के शासक वर्ग को अभिजात वर्ग कहते हैं। जो समाज में शासन करता है उसी को अभिजात वर्ग कहते हैं। श्रेष्ठ जन या विशिष्ट जन कहते हैं, जिनको हम श्रेष्ठ मानते हैं या विशिष्ट जन कहते हैं। इस वर्ग के हाथ में सत्ता होती है, यही क्या करते हैं, पूरे समाज को चलाते हैं, जिनके बल पर वह समाज संचालन करता है। पैरेटो ने अभिजात वर्ग की निम्नलिखित विशेषताएं बताई हैं। कौन सी? पहली तो अभिजात वर्ग में उन व्यक्तियों को सम्मिलित करते हैं जो सामाजिक, आर्थिक तथा राजनीतिक क्षेत्रों को में सर्वोच्च सर्वोच्च पद पे होते हैं। जो क्या सामाजिक पद पे भी और आर्थिक पद पे भी और राजनीतिक पद पे क्षेत्र में सभी पे क्या सर्वोच्च पद पे होते हैं। आगे कह रहे हैं दूसरा उन्होंने क्या विशेषता बताई है, अभिजात वर्ग को शासक और शासित दोनों वर्ग में बांटा जाता जा सकता है, मतलब शासक में भी बांट सकते हैं और शासित में भी बांट सकते हैं। तीसरा इन्होंने कहा है अभिजात वर्ग सार्वभौमिक और सभी समाजों में पाया जाता है। ये क्या है, एक सार्वभौमिक है, मतलब सब जगह पे पाए जाने वाला चीज़ है। अभिजात वर्ग समाज में स्थिर रहता है वरन इसका परिभ्रमण होता रहता है। मतलब कह रहे हैं ये क्या है, जो इस अभिजात वर्ग है ये एक जगह पे नहीं रुकता है, इसका परिभ्रमण एक हाथ से दूसरे हाथ में चलता रहता है। I hope ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हुई होंगी। अगर क्लियर हुई हैं तो फटाफट वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके ऑल वाले बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दो, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप उनसे लगातार लाभान्वित होते रहें। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं नए जोश, नए जोश, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।